और मन की बात उसमें मैं कई विश्यों को लेकर के आता हूँ लेकिन आज देश और दुनिया के मन में सिर्फ और सिर्फ एकी बात है कोरोना वैश्विक महामारी से आया हुआ ये भहेंकर संकट ऐसे में मैं और कुछ बाते करू वो उचित नहीं होगा लेकिन सबसे पहले मैं सभी देश वासियों से शमा मांगता हूँ और मेरी आत्मा कहती है का आप मुझे जरूर शमा करेंगे क्योंकि कुछ ऐसे निर्णे लेने पड़े हैं जिसकी विज़र से आपको कई तरह की कठेनाईयां उठानी पढ़ रही है खास करके मेरे गरीब भाई बहनों को देखता हूँ तो जुरूर लगता है कि उनको लगता होगा कि ऐसा कैसा प्रधान मंत्री है हमें इस मुसीबत में डाल दिया उनसे भी मैं विशेस रुज़र शमा मांगता हूँ हो सकता है बहुत से लोग मुझसे नाराज भी होंगी कि ऐसे कैसे सबको घर में बन कर मैं आपकी दिक्कते समझता हूँ आपकी परिशानी भी समझता हूँ लेकिन भारत जैसे 130 करोड की आबादी वाले देश को करोणा के खिलाब लड़ाई के लिए ये कदम उठाएज बिना कोई रास्ता नहीं था करोणा के खिलाब लड़ाई जीवन और मृत्ति के बीच की लड़ाई है और इस लड़ाई में हमें जीतना है और इसी लिए ये कठोर कदम उठाने बहुत आवशक थे किसी का मन नहीं करता है ऐसे कदमों के लिए लेकिन दुनिया के हालाद देखने के बार लगता है कि यही एक रास्ता बचवा है आपको आपके परिवार को सुरक्षित रखना है मैं फिर एक बार आपको जो भी असुविदा हुई है कठनाई हुई हैं इसके लिए छमा वांगता हूँ साथियों हमारी यहां कहा गया है एवम एव विकारह अपीतरुनह साध्यते सुखम यानि बीमारी और उसके प्रकोप से शुरुवात में ही निपटना चाहिए बाद में रोग असाध्य हो जाते हैं तब इलाज भी मुश्किल हो जाता है और आज पुरा हिंदुस्तान हर हिंदुस्तानी यही कर रहा है भायों बहनों माताओं वजुर्गों कोरोना वाइरस ने दुनिया को कैद कर दिया है यह ज्ञान, विज्ञान, गरीब, संपन, कमजोर, ताकतवर हर किसी को चुनोती दे रहा है यह ना तो राश की सिमाओं में बना है नहीं यह कोई छेत्र देखता है और नहीं कोई मौसम यह वाइरस इनसान को मारने पर उसे समाप्त करने की जीद उठा कर बैठा है और इसलिए सभी लोगों को पूरी मानव जाती को इस वाइरस के खत्म करने के लिए एक जुट होकर संकल्प लेना ही होगा कुछ लोगों को लगता है कि वो लोकडाउन का पालन कर रहे हैं तो ऐसा करके वो मानव जैसे दूसरों के मदद कर रहे हैं अरे भाई यह ब्रह्म पालना सही नहीं है यह लोकडाउन आपके खुद के बचने के लिए है आपको अपने को बचाना है अपने परिवार को बच लक्षमन डेखा का पालन करना ही है। साथियों मैं ये भी जानता हूं कि कोई कानुन नहीं तोड़ना चाहता। नियम नहीं तोड़ना चाहता। लेकिन कुछ लोग ऐसा कर रहे हैं क्योंकि अब भी वो स्थीती की गंभीर्चा को नहीं समझ रहे हैं। ऐसे लोगों को यही कहूंगा कि लॉकडाउन का नियम तोड़ेंगे तो कुरोना वायरस से बचना मुश्किल हो जाएगा। दुनिया भर में बहुत से लोगों को कुछ इसी तरह की खुश फ़हमी थी। आज ये सब पच्ता रहे हैं। साथियों हमारे यहां कहा गया है आरोग्यम परंभाग्यम स्वास्थम सरवार्त साधनम यानि आरोग्य ही सबसे बड़ा भाग्य है। दुनिया में सभी सुख का साधन स्वास्त ही है ऐसे में नियम तोड़ने वाले अपने जीवन के साथ बहुत बड़ा खिलवार कर रहे हैं चाथियों इस लड़ाई के अनेको योद्धा ऐसे हैं जो गरों में नहीं गरों के बाहर रहकर कोरोना वायरस का मुकाबला कर रहे हैं जो हमारे फ्रंट लाइन सोर्जर्स हैं खास करके हमारी नर्सिस बहने हैं नर्सिस का काम करने वाले भाई हैं डॉक्टर हैं परेडा मेडिक कर स्टाफ हैं ऐसे साथी जो कोरोना को पराजित कर चुके हैं आज हमें उनसे प्रेणा ले ली है बीते दिनों में मैंने ऐसे कुछ लोगों से फोन पर बात की है उनका उत्सा भी बढ़ाया है और उनसे बाते करके मेरा भी उत्सा बढ़ा है मैंने उनसे बहुत कुछ सीखा है मेरा बहुत मन था, इसलिए इस बार मन की बात मैं ऐसे साथियों के अनुभव, उनसे हुई बाचीत, उसमें से कुछ बातें आपसे साजा करूँ, सबसे पहले हमारे साथ जुड़ेंगे स्री राम गंपा तेजा जी, वैसे तो आईटी प्रोफेशनल है, आईए उनके इस गंबी संकर से बाहर निकले हैं, जरूर मैं आपसे कुछ बात करना चाहता था, बताईए आप इस सारे संकर से निकले हैं तो अपना अनुभव में सुनना चाहता था, मैं आईटी सेक्टर के एंपलॉई हूँ, काम के वज़े से दुबाई गया था मैं, मीटिंग्स के वहाँ पे जाने अन जाने इसे हो गया था, वापस आते ही, फीवर वो सब चाल हो गया थे जी, तो पांच-छे दिन के बाद डॉक्टर्स ने कुरना विरस का टेस्ट की और था पॉस्टिव आ गया था, तब गांधी ऑस्पिटल, गौर्नमेंट ऑस्पिटल हाइदरबाद में, वहाँ पे एड्मिज किये थे मुझे, और उसके बाद, 14 दिन के बाद, ठीक हो गया था मैं, और डिस्टार्ज हो गया था, तो तो तोड़ा धरामना था यह सब, यानि जब आपको संकरमन का पता चला, और ये उसके पहले पता तो होगा कि ये वायरस बहुत बहेंकर ह है, और तकलीब कर रहा है, तो जब आपके साथ हुआ तो आपको क्या, एकदम से इमीजिएट क्या रिस्पॉंस था आपका, पहले तो बहुत डर गया था, पहले तो बिलीव भी नहीं कर रहा था मैं, कि हो गया, ऐसा कैसे हुआ था, क्योंकि इंडिया में किसी को, दो-तीन दो को आया था तब, तो कुछ नहीं पता था उसके बारे में, हॉस्पिटल में जब एड्मिट के थे, मुझे क्वारिंटीन में रखे थे, तब तो पहले दो-तीन दिन तो फूरा ऐसे ही चला गया था, लेकिन वहां के डॉक्टर्स और नर्से जो है न, वो बहुत अच्छ तो पहले जब दर था लेकिन उसके बाद ऐसे लगा कि हां इतने अच्छे लोगे के साथ हूं, उनको पता है क्या करना है, and I'll get better, ऐसे ही लगाता. परिवार के लोगों की मनस्तिती क्या थी? जब मैं हॉस्पिटल में एड्मिट हुआ तब पहले तो सब बहुत स्ट्रेस में थे, जारा इटेंशन वो सब था, लेकिन हाँ, सबसे पहले तो उनका भी टेस्ट किये थे, सबका नेगिटिव आ गया था, वो सबसे बड़ा ब्लेसिंग है हमारे लिए हमारे फैमिली के ल परिवार के लिए तो पहले उसके बार में जो पता चला तब तो मैं कौरेंटीन गी था, लेकिन क्वारेंटीन के बाद भी डॉक्टर्स ने बताया थे कि और छोज़ा दिन गर पे ही रहना हैं, और अपने रूम में रहना और हाउस क्वारेंटेन रखने के लिए बोलते है तो आने के बाद भी मैं अपने गर में हूँ, मेरे रूम में रहता हूँ, ज्यादा तक मास्क रखे रहता हूँ, दिन बर जो जब बाहर काने के लिए कुछ होगा, हैंड वाशिंग हो सब इंपोर्टेंट है। तो क्या होगा, कि लोग डर भी नहीं जाएंगे, at the same time care करने से कैसे बच सकते हैं, वो भी बड़े आराम से लोगों तक पहुंच जाएगा। चलिए राम बहुत पहुत शुब कामना है आपको। तैंक यूू। साथियों जैसा कि राम ने बताया कि उन्होंने हर उस निर्देश का पालन किया, जो इनको कोरोना की आश्रंका होने के बाद डॉक्टरों ने दिये। इसी का परणाम है कि आज वो स्फस्त होकर सामाने जीवन जी रहे हैं। हमारे साथ ऐसे ही एक और साथी जुड़े हैं जिन्होंने कोरोना को पराजित किया हैं और उनका तो पूरा परिवार इस संकट में फस गया था। नवजवान बेटा भी फस गया था। आईए आगरा के शिमान अशोक कपूर के साथ हम बात करते हैं। अशोक जी नमस्ते। नमस्कार जी मेरा सभाग्या है जी आपसे बात हो रही है। चलिए हमारा भी सभाग्या है। मैंने फोन इसलिए किया क्योंकि आपका पूरा परिवार इस संकट में फसा था। जी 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 मैं जुरूर जानना चाहूंगा कि आपको ये समस्या ये संक्रमन का पता कैसे चला। क्या हुआ अस्पिताल में क्या हुआ ताकि मैं आपकी बात सून करके अगर कोई चीजे देश को बताने जैसी होगी तो मैं उसका उप्योग करूंगा। बिल्कुल साथ। ऐसा साथ कि मेरे दो बेटे हैं ये इतली गहते वह पर शेयर सा शूस का हुआ चुटे का काम करते हैं जी ट्रैक्टिया मैनुफेक्शिंग का तो वहां गहते इतली पर जब ये वापिस आए ना तो हमारा दाबाद भी गया था वो दिली रहते हैं तो उन ने उनको पॉजिटिव बताया तो उसको उन्होंने शिफ्ट कर दिया सब्यद्या हमको वहां से फोन आया कि आप वह उड़के साथ गये ता आप टेक्स कराएं तो दोड़ों बेचे चलेगे टेस कराने यहीं अगरा जिस्टिव होस्पीटल वे अगरा जिस्टिव होस्प अगरे के बेचे की वाइफ और बेरा ग्राइट सब्सक्राइब तो हम चेगा उन्होंने पोस्टिव बताया तो अपको दिल्ली ले जाना है जी हम सर्व दरे नहीं हमने ठीक है अच्छा पता लगया हम लोग दिल्ली वहां चलेगे सब्दर जग अस्टिटल ये आगरे वा अगरे के डाक्टर की अद्विस्टेशन की अपूरा जोने आमें सेहोग किया अबुलंसे आया है ये अबुलंसे ठीक था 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 बैट के अपे हमको दो आपूलेंस देजी सग में डाक्टर भी थे और अमको इनोंने सब्दर जग होस्पिटल चोड़ गिया सब्दर ज सब कुछ था तो सर अम फिस चोड़ा दिन वहाँ होस्पिटल में अकेले रहते थे और डाक्टरों का जहां तक बात है बहुत स्योग राजी बड़ा अच्छा हमको लोंने ठीट किया चाह स्टाफ हो वह एक्शल वह अपनी ज्रेस्पन के आते से न सरफपता नहीं चलता थ कि यह डाक्टर है या वाड़ वोई या नर्स है और जो कहते थे हम माल लेते हैं बिराल हमको किसी तरह की भी एक परसेंट भी प्राबलम नहीं आई आपका आत्मईश्वास भी बड़ा मजबूत दिखता है जी सब आया परसेक्ट अजी और बैने तो बलके सार अपने घु आपको नूभाव इसमें काम आया पूरे परिवार को विश्वाद भी दिलाए हिंबत भी झ्या हमने यह नहीं वह परिवार को गए एक दूसरे काम सारा रा मिलते नहीं थे फौन पर बात कर लेते थे मिलते बिलते नहीं और ड़ाक्टरों ने पूरी हमारी की जितनी होनी कि यह हम उनके अभारी हैं उन्होंने बहुत अच्छा अभारे साथ किया और स्टाफ नर्से जो थी उन्होंने पूरा हमको सहोग दिया है चलिए मेरी आपको और आपके पूरे परिवार को बहुत-बहुत शुकामना है थैंक्यों जी धन्यवाद सब्सक्राइब खुश है कि कि अपने तरीके से आग्रा में करिए बुखा है तो इसको खाना खिलाए गरीपी जिंता किजिए और नियमों का पालन करें लोगों को समझाईए कि आपका पूरिवार इस बिमारी में फसा था लेकिन आपने नियमों का पालन करके अपने परिवार को बचाए है सब लोगों का पालन करें तो देश बच जाएगा हमने सार बोदी सार कि हमने अवला वीडियो बगारा इस बना के ना चैनल में दिया है अच्छा इसलिए कि लोगों में अवेर नस रहे है और चैनल वालों ने दिखाया दिया है हां सोशल मेडिया में बहुत पॉपुलर करना चाहिए है जी जी और हमने अपनी कलोनी में जाम रहते हैं सुस्री कॉलिए हैं सब को हमने कह दिया देखो जी हम आगे है ताब डरें नहीं कोई प्रॉब्लम है जाके टेस्ट कराएं और जो लोग अबारे संग जो बिले करते हैं जैसा कि इन्होंने कहा कि पैनिक हुए बिना डरे बिना समय पर सही कदम उठाना समय पर डॉक्टरों से संपर करना और उचीत साउधानी रखते हुए इस महामारी को हम पराजित कर सकते हैं साथियो हम मेडिकल स्थर पर इस महामारी से कैसे निपट रहे हैं इसके अनुहोब जानने के लिए मैंने कुछ डॉक्टरों से बात की जो इस लड़ाई में पहली पंक्ती में मोर्चा समाले हुए हैं, रोज मरा की उनकी गतिवीदी इनी पेशन्टों के साथ पढ़ती हैं, आईए हमारे साथ दिल्ली से डॉक्टर नितिश गुपता जुड़े हैं नमस्ते डॉक्टर, नमस्ते नितिश जी, आप तो बिल्कुल मोर्चे पर डटे हुए हो, तो मैं जानना चाहता हूँ कि अस्पतालों में बाकी आपके साथियों का मूर कैसा है, क्या है जराई? सब का मूड अब बीट है, आपका अशिरवात सब के साथ है, आपने दिया हुआ सारा हॉस्पिटल को जो भी आप सपोर्ट कर रहे हैं, जो भी चीज़ हम मांग रहे हैं, आप सब प्रोवाइट कर रहे हैं, तो हम लोग बिल्कुल जैसे ही लगे हुए हैं, और हमारा पेकी करतव है कि पेशेंट ठीक होके घर जाएं, आपकी बात सही है, ये युद्ध जैसा स्थिती हैं और आपी सब मोर्चा समाले बैटे हो, आपको तो इलाज के साथ साथ मरीज की कांसिलिंग भी करनी पड़ती होगी, आपके सार, वो सबसे ज़्यादर जरूरी चीज़ जब बात करते हैं तो overall क्या आता है, आपके सामने जब डरे हुए लोग है तो उनकी चिंता क्या सताती है? जब वो नेगेटिव आएंगे तब आपको घर बेश सकते हैं, और हम इसलिए उनकी बार बार हज दो, तीन, चार गंटे में उनके पास जाते हैं, मिलते हैं, उनके पूछते हैं, उनको सवहलियत होती है, पूरे दिन में तो ही उनको अच्छा लगता है। जी सर बिलकुल बनता है, हम अपने टीम को बिलकुल प्रोत्राहिब करके रखते हैं, कि ड़ने वाली कोई बात नहीं है, कोई ऐसी चीज नहीं है, अगर हम पूरी प्रिकॉशन लेंगे, मरीश को अच्छे से प्रिकॉशन समझाएंगे कि आपको ऐसे करना है, तो सब चीज ठीक रहेंगे. अपने साथियों का ध्यान रखे, अपने परिवार का ध्यान रखे, दुनिया का अनुभव बताता है, कि इस बिमारी से संकरमित होने वाले वेक्तियों की संक्या अचानक बढ़ती हैं. अचानक होने वाले इस वृद्धी की वजह से विदेशों में हमने अच्छी से अच्छी स्वास्त सेवा को जवाब देते हुई देखा है भारत में इस्थिती ना आए इसके लिए ही हमें निरंतर प्रयास करना है एक और डॉक्टर हमारे साथ पूने से जुड़ रहे हैं सिमान डॉक्टर बोर से नमस्ते डॉक्टर आप तो बिलकुल एक जनसेवा प्रभू सेवा के मिजाद से काम में लगे हैं तो मैं आज आप से कुछ बाते करना चाहता हूं जो देश वाच्छों के लिए आपके संदेश चाहिए एक तो अनेक लोगों के मन में प्रशन है कि कब डॉक्टर से संपर करना है और कब उनको कॉरोना का टेस्ट कराना है एक डॉक्टर के नाति और आप तो पूरी तरह आपने आपको इस कॉरोना के मरीजों के लिए समर्पित कर दिया है तो आपकी बात में बहुत ताकत है तो मैं सुनना चाहता हूं सर जी माई यहां पे बीजे मेडिकल कॉलिज पुना है वहां पे प्रोफेसर हूं और हमारे पुना मुंसिकल कॉर्परेशन हॉस्पीटल है नाइडव हॉस्पीटल कर दिया है वहां पे जनेवरी 2020 से स्क्रीनिंग सेंटर चालू हो गया है वहां पे आज तब 16 कोविड-19 पॉजिटिव केसे निकले हैं और वो 16 कोविड-19 पेशन जो निकले है उसमें से हमन और वायरस बोड़ी में होते हुए भी आर बेटिंग वेल यार रीकवरी आउट अप दी करोना वायरस और अभी यहां पे जो टैंपल साइज पो वैसे छोटा है सर एक्षिन केसी है लेकिन ऐसा मालूम हो रहा है कि यंग पॉपुलिशन भी अफेक्ट हो रही है और यंग अफेक्ट होते हुए भी जो डिसी है वो ज्यादा सीरिज इसीज नहीं है लिए था वो माइल डिसी और वो पेशन लोग काफी अच्छे हो रहे है और अभी बाल्ट बाकिया है वहां पे वहां पे वाह पे ते आर अलसो गोहीं तो बेएर टीपिं वाच आंधा ने ओनुट जो लोग हमारी यहां suspect करके आती है international travelers है और जो contact में आये है आईसे लोगों का सर हम swab ले रहे है ये जो फरेंगल स्वाब ले रहे है नेजल स्वाब ले रहे है और नेजल स्वाब का रिपोर्ट आने के बाद अगर positive निकला है तो हम positive ward में अड्मित कर रहे है और negative अगर निकला तो उनको home quarantine का अपनेश बेखे कैसा लेना है home quarantine क्या करना है home को जाके यह advice करके हम उनको घर के भीज रहे हैं उसमें क्या समझाते हैं आप गर में रहने के लिए क्या क्या समझाते हैं आप जड़ा बताईए सब एक तो अगर home में भी रहे तो home में भी quarantine आपको करना है छे फीट बिस्पल कम से कम तो आपको रखना है यह पहली बात दूसरी बात उनको mask जूद करना है और बार बार हाथ साफ करना है अगर आपके पास sanitization नहीं है तिर भी अपना सादा simple sabun पे और पानी से हाथ साफ करना है और जब आपको खाकी आएगी तो आप सादा रुमा लगा के उसके उपर खाकी करना है तो जो droplets है वो droplets जादा दूर तक नहीं जाए और जमीन पे ना गिरे और जमीन पे ना गिरने के वज़े से वगर हाथ लग जाता है तो किसी को फैलना पॉसिबल नहीं होगा सब्सक्राइब करना दूर नौट परटीन बीजा तो करेंटेम करेंगे तो चलिए डॉक्टर आप बहुत अच्छी सेवा कर रहे हैं और समरपन भावसे कर रहा आपकी पूरी टीम लगी है मुझे विश्वास है कि हमारे जितने भी पेश hates आये हैं सब सुरक्षित होकर के अपने घर जाएंगे और देष में भी हम इस लड़ाई बलकि अपने जीवन में उतारना भी है आज जब मैं डॉक्टरों का त्याग, तपस्या, समर्पन देख रहा हूँ तो मुझे आचारिय चरक की कही हुई बात याद आती है आचारिय चरक ने डॉक्टरों के लिए बहुत सटिक बात कही है और वाज हमारे डॉक्टरों की जीवन में हम देख रहे हैं आचारिय चरक ने कहा है ना आत्मार्थम न अपिकरमार्थम अतभूत दयाम प्रती वर्तते यत चिकित सायाम सर्वम इति वर्तते यानि धन और किसी खास कामना को लेकर नहीं बलकि मरीज की सेवा के लिए दयाभाव रखकर कायरे करता है वो सर्वस्रेष्ट चिकित सक होता है साथियो मानवता से भरी हुई हर नर्ष को आज में नमन करता हूँ आप सभी जिस सेवाभाव के साथ कायरे करते हैं वो अतुलनी है ये भी सैयोग है कि इस वर्ष यानी 2020 को पुरावीश्व International Year of the Nurse and Midwife के तौर पर मना रहा है इसका समन 200 वर्ष पुर्व 1820 में जन्म लेने वाली Florence Nightingale से जुड़ा हुआ है जिन्होंने मानव सेवा को, नर्सिंग को एक नई पहचान दी, एक नई उचाई पर पहुचाया दुनिया की हर नर्स के सेवाभाव को समर्पित ये वर्ष निश्चित तौर पर पूरे नर्सिंग समुदाई के लिए बहुत बड़ी परीशा की घड़ी बन करके आया है मुझे विश्वास है कि आप सभी इस इमतहान में नसिप सफल होगी बलकि अनेकों जीवन भी बचाएगी आप जैसे तमाम साथियों के होसले और जज़्वे के कारण ही इतनी बड़ी लड़ाई हम लड़ पा रहे हैं आप जैसे साथी चाहे वो डॉक्टर हो नर्स हो परामेरिकल आशा एनम कारकरता सभाई कर्मचारी हो आपके स्वास के भी देश को भाव चिंता है इसी को देखते हुए ऐसे करीब 20 लाग साथियों के लिए 50 लाग रुपिय तक के स्वास्त विमा की गोश्टा सरकाने की है ताकि आप इस लड़ाई में और अथिक आत्मविश्वास के साथ देश का नेत्रूत्व कर सके हैं मेरे पहरे देश वास्यों करोना वाइरस के खिलाब इस जंग में हमारे आस पास ऐसे अनेएक लोग हैं जो समाज के रियल हीरो है और इस परिस्तिति में भी सबसे आगे खड़े हैं मुझे नरेद्र मोदी एपर नमो एपर बैंगलूरू के निरंजन सुधाकर हवाले जी ने लिखा है कि ऐसे लोग डेली लाइफ हीरोज हैं ये बात सही भी हैं ये वो लोग हैं जिन की वज़े से हमारी रोजमरा की जिन्दगी आसानिक से चलती रहती हैं आप कलपना करिए कि एक दिन अपके घरों में नल में आने वाला पानी बंद हो जाए या फिर आपके घर की बिजली अचाना कट जाए तब ये डेली लाइफ हीरोज ही होते हैं जो हमारी दिक्कतों को दूर करते हैं जरह आप अपने पडोस में मोजूद छोटी परचुन की दुकान के बारे में सोचिए आज के इस कठीन समय में वो दुकानदार भी जोगिम उठा रहा है आखिर किसलिए इसलिए ना कि आपको जरुरत का सामान मिलने में कोई परेशानी ना हो ठिक इसी प्रकार उन के अपने काम में डटे हैं ताकि देश भर में आवशक वस्तुओं की सप्लाई चेन में कोई रुकावट ना है आपने देखा होगा बैंकिंग सेवाओं को सरकार ने चालू रखा है और बैंकिंग सेक्तर के हमारे लोग पूरे लगन से पूरे मन से इस लड़ाय का करें उतना धन्यवाद करें उतना कम है बड़ी संक्या में हमारे साथ ही इकॉमर्स से जूरी कंपनियों में डिलिवरी परसन के रुप में कार कर रहे हैं ये लोग इस कठीन दोर में भी ग्रॉसरीज की डिलिवरी देने में लगे हुए हैं जरा सोचिए कि आप लॉकडाउ की खपा रहा है इस दोरान आप पैसे अधिकाउंस लोग जो डिजिटल प्रेमेट आसानी से कर पा रहे हैं उसके पीछे भी बहुत से लोग काम कर रहे हैं लॉकडाउन के दोरान यही वो लोग हैं जो देश के कामकाज को सभाले हुए हैं आज सभी देशवाश्यों की तर अपना भी ख्याल रखें अपने परिवार जनों का भी ख्याल रखें मेरे पैरे देशवाश्यों मुझे कुछ ऐसी घटनाओं का पता चला है जिन में कोरोना वाइरस के संदीक्त आफिर जिने होम कॉरंटाइन में रहने को कहा गया है उनके साथ कुछ लोग बुरा है ऐसी बाते सुनकर मुझे अत्यनत पिड़ा हुई है कि बहुत दुर्भा के पोड़ है हमें ये समझना होगा कि मौजुदा हालात में अभी एक दुसरे से सिर्फ सोशल डिस्टन्स बना कर रखना है न की इमोशनल या हुमन डिस्टन्स ऐसे लोग कोई अपरादी नहीं ह है बलकि वायरस के संभवित पीडित भर है इन लोगों ने दूसरों को संक्रमन से बचाने के लिए खुद को अलग किया है और क्वारंटाइन में रहे हैं कई जगह पर लोगों ने अपनी जिम्मेदारियों को गंबितार से लिया है यहां तक कि वायरस के कोई लक्षन नही दिखने पर भी उन्होंने खुद को कॉरूंटाइन किया ऐसा उन्होंने इसलिए किया क्योंकि वे विदेश से लोट करके आये हैं और दोहरी सावधानी वरत रहे हैं वे यह सुनिश्चित करना चाहते हैं कि किसी भी सुरत में कोई दूसरा व्यक्ति इस वायरस से संक्रमि इसलिए जब लोग खुद इतनी जिम्मेदारी दिखा रहे हैं तो उनके साथ खराब व्यहवार करना कहीं से भी जायद नहीं है बलकि उनके साथ साहनुभूती पूरवक्त सहयोग करने की आवशक्ता है कोरोना वायरस से लड़ने का सबसे कारगर तरीका सोशल डिस्टन्सिंग है लेकिन हमें ये समझना होगा कि सोशल डिस्टन्सिंग का मतलब सोशल इंट्रेक्शन को खतम करना नहीं है वास्तों में ये समय अपने सभी पुराने सामाजी की रिस्तों में नई जान हुकने का ह एक प्रकार से ये समय हमें यह भी बताता है कि social distancing बढ़ाओ और emotional distance गटाओ मैं फिर कहता हूँ social distancing बढ़ाओ और emotional distance गटाओ कोटा से येश्वर्धन ने नरेद्र मोदी एप पर लिखा है कि वे lockdown में family bonding को मजबूत कर रहे हैं बच्चों के साथ board games और cricket खेल रहे हैं किचेन में नई नई डिसेज बना रहे हैं जबलपूर के निरुपमा हरसेई जी नरेद्र मोदी एप पर लिखती हैं कि उन्हें पहली बार रजाई बनाने के अपने शौक को पुरा करने का मोका मिला है यही नहीं वो इसके साथ ही बागवानी का शौक भी पुरा कर रही है वही राईपूर के परिक्षित, गुरुगाम के आर्यमन और जारखन के सुरिजजी का पोस्ट पढ़ने को मिला जिसमें उन्होंने अपने स्कूल के दोस्तों के ई-reunion करने की चर्चा की है उनका यह आइडिया काफी रोचक है हो सकता है कि आपको भी दसकों से अपने स्कूल कॉलेज के दोस्तों से बात्चित करने का मोका न मिला हो आप भी इस आइडिया को आजमा कर देखिए भूमनेश्वर के प्रत्युस और कोलकता की वसूधाम ने बताया कि वे आजकल उन किताबों को पढ़ रहे हैं जीने अब तक पढ़ नहीं पाये थे सोशल मीडिया में ही मैंने देखा कि कुछ लोगों ने वर्षों से घर में पढ़े तबला वीर्णा जैसे मुजिकल इंस्ट्रुमेंन को निकाल कर रियाज करना शुरू कर दिया है आप भी ऐसा कर सकते हैं इससे आपको संगीत का आनन तो मिलेगा ही पुरानी यादे भी ताजह हो उठेगी यानी मुश्किल की इस घड़ी में आपको मुश्किल से एक ऐसा पल मिला है जिसमें आपको न केवल अपने आप से जुड़ने का मौका मिलेगा बल्कि आप अपने पैशन से भी जूड़ पाएंगे आपको अपने पुराने दोस्तों और परिवार के साथ भी जूड़ने का पूरा आउसर मिलेगा नमो एपर मुझे रूड की से ससी जी ने पुछा है कि लॉकडाउन के इस समय में मैं अपनी फिटेश के लिए क्या करता हूँ इन परिस्तितियों में नवरात्री का उपास कैसे रखता हूँ मैं आपको पता दो मैंने आपको बाहर निकलने के लिए मना किया है लेकिन आपको अपने भीतर जौकने के लिए अवसर भी दिया है ये मोका है बाहर मत निकलो लेकिन अपने अंदर प्रवेश करो अपने आपको जानने का प्रयास करो जहां तक नवरात्री के उपास की बात है ये मेरी और शक्ति के भक्ति के बीच का विशह है जहां तक फिटनेस की बात है मुझे लगता है कि बात लंबी हो जाएगी तो मैं ऐसा करता हूँ कि मैं सोशल मीडिया में मैं क्या करता हूँ उसके विशह में कुछ वीडियोज अपलोड करूँगा नरेदमोधी एप पर आप जुरूर उस वीडियो को देखेंगे कि जो मैं करता हूँ संबवत हो उस पैसे कुछ बात है आपके काम आ जाए लेकिन एक बात समझ लीजिए कि मैं फिटनेस एक्षपर्ट नहीं हूँ और नहीं मैं योगा टीचर हूँ मैं सिरफ आपको भी हो सकता है ये बाते कुछ काम आ जाए साथियो कोरोना के खिलाब ये युद्ध अभुत्पूर्व भी है और चुनवतिपूर्ण भी इसलिए इस दोरान लिये जा रहे फैसले भी ऐसे हैं जो दुनिया के इत्यास में कभी देखने और सुनने को नहीं मिले कोरोना को रोकने के लिए जो तमाम कदम भारत वास्चियों ने उठाए हैं जो प्रयास अभी हम कर रहे हैं वही भारत को कोरोना महामारी पर जिद दिलाएंगे एक-एक भारतिय का सहियम और संकल भी हमें मुश्किल स्थिति से भार निकालेगा साथ साथ गरीबों के प्रति हमारी संबेदनाई और अधिक तीवर होनी चाहिए हमारी मानवता का वास इस बात में है कि कहीं भर भी कोई गरीब दुखी भूका न जराता है तो इस संकट की घड़ी में हम पहले उसका पेट भरेंगे उसका जरूरत की चिंता करेंगे और य हिंदुस्तान कर सकता है यह हमारे संसकार है यह हमारी संस्कृत ही है मेरे प्यारे देशवासियों आज हर भारतिया अपने जीवन की रक्षा के लिए घर में बंध है लेकिन आने वाले समय में यही हिंदुस्तानी अपने देश के विकास के लिए सारी दिवारों को तोड़ कर आगे निकलेगा देश को आगे ले जाएगा आप अपने परिवार के साथ घर पर रहिए सुरक्षित और सावधान रहिए हमें ये जंग जीतना है जरूर जीतेंगे मन की बात के लिए फिर अगले मेहने मिलेंगे और तब तक इस संकटों को महत करने में हम सफल हो भी जाए इसी एक कल्पना के साथ इसी एक शुबकामना के साथ आप सब को बहुत बहुत धन्याएं